स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube channel MSA study talks पर। तो इस वीडियो में बात करेंगे झारखंड शिक्षक भर्ती को लेकर एक बड़ी अपडेट सामने आ रही है, जिसमें शिक्षा विभाग की तरफ से अपडेट आ रही है कि नई शिक्षक भर्ती नियमावली जो बनाई गई है उसमें एक बार फिर से बदलाव हो सकती है। और कौन सा बदलाव होगा और क्या बदलाव होगा आपको इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी बताएंगे। वीडियो को लास्ट तक बन रहिएगा। तो इस लेटेस्ट अपडेट को पाने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा कि इस तरह से आप लोगों को झारखंड में शिक्षक भर्ती के साथ साथ तमाम भर्ती के अपडेट करता रहूँगा। तो चैनल के साथ बने रहिएगा, चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और वीडियो को एक छोटा सा लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात की जाए तो झारखंड शिक्षक भर्ती, स्पेशली प्राइमरी शिक्षक भर्ती, जो कि इसी महीने के राज्य स्थापना दिवस के अवसर पर आना था, लेकिन आरक्षण रोस्टर क्लियर नहीं होने की वजह से या नहीं हो पाया। लेकिन उम्मीद है इस महीने के लास्ट तक ये वैकेंसी आप लोगों को देखने को मिले। लेकिन नया अपडेट क्या है, चलिए उसके बारे में बात करते हैं। तो जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख रहे होंगे, नियुक्ति नियमावली में होगा बदलाव। राज्य के प्राथमिक सहायक आचार्य प्राथमिक शिक्षक नियुक्ति नियमावली में बदलाव होगा। और ये बदलाव क्या है तो आप लोगों को जानकारी के लिए बता दें कि झारखंड में जो नई शिक्षक नियुक्ति नियमावली बनाई गई है इसमें टोटल छब्बीस हज़ार से बढ़ाकर पचास हज़ार पद सृजन किया गया है और साथ ही वेतनमान में कटौती किया गया है। और नए वेतनमान में जो आया हुआ है उसी में अब बदलाव होने जा रहा है और इसके लिए शिक्षा विभाग की तरफ से ये अपडेट आया है। तो चलिए इसके बारे में आप लोगों को कंप्लीट जानकारी बताएंगे, वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा। तो ये देखिए आज का अखबार है प्रभात खबर और इसमें आया हुआ है जिसमें नियुक्ति नियमावली में होगा बदलाव। राज्य के प्राथमिक सहायक आचार्य प्राथमिक शिक्षक नियुक्ति नियमावली में बदलाव होगा। नियमावली में स्नातक प्रशिक्षित सहायक आचार्य का वेतनमान लेवल फाइव में अट्ठाईस हज़ार दो सौ और सरकार द्वारा देय अन्य भत्ता निर्धारित किया गया है, जबकि लेवल फाइव में वेतनमान उनतीस हज़ार दो सौ होने का प्रावधान है। यानी ये नियमावली आपका जो तैयार होगा वो स्नातक प्रशिक्षित सहायक आचार्य के लिए, यानी सिक्स टू एट के टीचर के लिए, ठीक है, जो वैकेंसी निकले निकलेंगे उसके लिए। और स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा इसमें बदलाव किया जाएगा। विभाग द्वारा इसे टंकल भूल बताकर सुधार किया जाएगा। तो इसमें विभाग की तरफ से जो है निर्देश भी दिया गया है और यहाँ पे जो अपडेट आ रही है कि शिक्षा विभाग इसको तैयारी कर रहा है कि ये जो बदलाव होगा इसको उनतीस हज़ार दो सौ में जो होने का प्रावधान है वो करने को लेकर, और विभाग द्वारा इसे टंकन भूल बताकर सुधार किया जाएगा। तो शिक्षा विभाग द्वारा राज्य में लगभग छब्बीस हज़ार सहायक आचार्य की नियुक्ति प्रक्रिया पंद्रह नवंबर तक शुरू करने की तैयारी थी। तो देखिए ये अपडेट आप लोगों को एक दो दिन पहले भी दिए थे और इस महीने के शुरुआत में भी जब झारखंड के शिक्षा मंत्री जी ने ये बयान दिया था और ये बताया भी था कि राज्य स्थापना दिवस के अवसर पर ये वैकेंसी, टीचर वैकेंसी आने का बहुत ज़्यादा चांस है। तो ऐसे में आरक्षण रोस्टर क्लियर नहीं हो पाया है, इस वजह से जो है इसमें थोड़ा सा लेट लग रहा है। तो आप देखिए ये अगर नियमावली में बदलाव होगा तो फिर से इसमें टाइम लगेगा और टाइम लगने की वजह से इसमें थोड़ा सा और लेट हो सकता है। चलिए उसके बारे में देख लेते हैं क्या अपडेट है, जब तक ये वैकेंसी आने का उम्मीद है।
तो 15 नवंबर तक शुरू करने की तैयारी थी। इसके लिए अधियाचना झारखंड कर्मचारी चयन आयोग को भेजा जाना था। जिलों के द्वारा आरक्षण रोस्टर क्लियर कर प्राथमिक शिक्षा निदेशालय को भेजा गया है। तो यहाँ पे जो अपडेट आ रही है कि जिलों के द्वारा आरक्षण रोस्टर क्लियर कर प्राथमिक शिक्षा निदेशालय को भेजा गया है, यानी आरक्षण रोस्टर भी यहाँ पे क्लियर करने की बात कही गई है। ठीक है, बाकी 15 नवंबर से पहले जो आरक्षण रोस्टर क्लियर करना था वो तो पूरा नहीं हो पाया है, लेकिन आज का अपडेट है कि ये आरक्षण रोस्टर क्लियर हो गया है। बाकी आने वाले समय पर जैसे जो अभी अपडेट आएगा आप लोगों को मिलता रहेगा। तो नियमावली में बदलाव के बाद अब नियुक्ति की अधियाचना भेजी जाएगी। अब दिसंबर तक इसकी प्रक्रिया शुरू होने की पूरी शुरू होने की संभावना है। यानी अब झारखंड में जो शिक्षक भर्ती सहायक आचार्य की नई नियुक्ति नियमावली जो बनाई गई है उसके अकॉर्डिंग जो टीचर वैकेंसी आएंगे उसमें अब दिसंबर तक जाने का ये बात बताई गई है।
यदि आप CTET 2022 की तैयारी कर रहे हैं या फिर करने वाले हैं तो आपके लिए मेरी तरफ से एक किताब रिकमेंड रहेगा, चक्षु CTET 2022। इस STUDY गाइड की बात की जाए तो इसमें आप पेपर वन की बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं, जिसमें आपको बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के साथ साथ हिंदी भाषा, इंग्लिश लैंग्वेज, मैथ और ईवीएस के टॉपिक्स यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। साथ ही इस किताब में आपको 3000 से भी ज़्यादा अध्यायवार महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह मिलेगा। साथ ही चार सॉल्व पेपर भी आपको मिल जाएगा, जिसमें 2021 से लेकर 2019 तक आपको सॉल्व पेपर मिलेगा। तो एनसीईआरटी पुस्तकों पर आधारित ये किताब है, जिसमें आप CTET 2022 की तैयारी कर सकते हैं। इसके साथ ही चक्षु का CTET प्रैक्टिस सेट्स भी आता है, आप अपनी बेहतरीन तैयारी के लिए इसको भी ले सकते हैं। इसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा या फिर आप अपने नज़दीकी बुक स्टॉल पर भी इसको खरीद सकते हैं।